भारतीय पाकिस्तानियों को मिलेगी वीज़ा फ्री एंट्री किन किन देशों में, चलिए बताते हैं इस वीडियो में। तो नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल uae khabar पर। देखिए, Henley and Partners passport index से पता चला है कि 2024 में भारत और पाकिस्तान के पासपोर्ट की ताकत में तीन और एक स्थान का सुधार हुआ है। भारतीय पासपोर्ट अस्सीवें स्थान पर था, जबकि पाकिस्तानी पासपोर्ट एक सौ एकवें स्थान पर था। पिछले दस वर्षों में दोनों दक्षिण एशियाई पासपोर्ट कमजोर हुए हैं, जबकि भारतीय पासपोर्ट इस साल छिहत्तरवें स्थान से गिरकर अस्सीवें स्थान पर आ गया है। वहीं पाकिस्तान पासपोर्ट बिरानवे स्थान से गिरकर एक सौ एकवें स्थान पर आ गया है। पाकिस्तानी पासपोर्ट भी वैश्विक स्तर पर चौथा सबसे खराब था, जो इराक, सीरिया और अफगानिस्तान से पीछे था। ये इंडेक्स अन्य अंतर्राष्ट्रीय वायु परिवहन प्राधिकरण डेटा पर आधारित है। इसके अलावा सभी 227 संभावित यात्रा गंतव्यों के विरुद्ध प्रत्येक पासपोर्ट को जांच करने के लिए सार्वजनिक रूप से उपलब्ध और विश्वसनीय ऑनलाइन स्रोतों का भी उपयोग किया जाता है इस पूरे डेटा को बनाने के लिए। चलिए उन देशों की लिस्ट बताते हैं जहां पर भारतीय नागरिक 2024 में वीज़ा फ्री या वीज़ा ऑन अराइवल जा सकते हैं। तो देखिए, अफ्रीका में जो है वो अंगोला, बुरुंडी, केप वर्ड द्वीप, कोमोरो द्वीप, Djibouti, Ethiopia, Gabon, Guinea Bissau, Haiti, Kenya, Madagascar, Mauritania, Mauritius, Mozambique, Rwanda, Senegal, Seychelles, Sierra Leone, Somalia, Tanzania, Togo, Tunisia, Zimbabwe जा सकते हैं। इसके अलावा एशिया में Bhutan, Cambodia, Indonesia, Iran, Kazakhstan, Laos, Macau, Malaysia, Maldives, Myanmar, Nepal, Philippines, Japan, Sri Lanka, Thailand, Timor Leste जा सकते हैं। इसके अलावा अमेरिका में बोलीविया, अल साल्वाडोर जा सकते हैं। कैरेबियन में बारबाडोस, ब्रिटिश वर्जिन द्वीप, Dominica, Grenada, Jamaica, Montserrat, Saint Kitts और नेविस, सेंट लूसिया, सेंट विसेंट और ग्रेनेडाइंस, त्रिनिदाद और टोबैगो जा सकते हैं। ओशिनिया में Cook Island, Fiji, Kiribati, Marshall Island, Micronesia, New Palau Island, Samoa, Tuvalu, Vanuatu जा सकते हैं। मध्य पूर्व में जॉर्डन, ओमान, कतर जा सकते हैं। वहीं जानकारी दे दें कि 6 दिसंबर 2023 तक आगमन की तारीख से कम से कम 6 महीने पहले की जो वैलिड पासपोर्ट होल्ड करने वाले भारतीय नागरिक हैं, जिनके पास अमेरिका द्वारा जारी किया गया विजिट वीज़ा या फिर ग्रीन कार्ड है, वो कम से कम 6 महीने के लिए वैलिड है, जो उनका ग्रीन कार्ड और विजिट वीज़ा है, या फिर यूके या फिर यूएई निवासी आईडी है उनके पास जो कम से कम छः महीने के लिए वैलिड है, वो अधिकतम चौदह दिनों के लिए आगमन पर वीज़ा प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि उन्हें वीज़ा ऑन अराइवल मिल सकता है, जिसका फ़ी जो है एक सौ इक्यानवे दरहम होगा। वे दुबई में आमेर कार्यालय के माध्यम से 250 दरहम के लिए अपने प्रवास को अतिरिक्त 14 दिनों के लिए एक्सटेंड करने के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। अमेरिकी निवासी के लिए विस्तार पत्र लिखने वाले भारतीय नागरिक आगमन पर वीज़ा के लिए एलिजिबल नहीं है। वहीं उन देशों की सूची जहां पाकिस्तानी नागरिक 2024 में वीज़ा फ्री या वीज़ा ऑन अराइवल प्राप्त कर सकते हैं, वो आपको आपके स्क्रीन पर दिख जाएगा, जिसे आप पढ़ सकते हैं। दुबई के यूट्यूबर खालिद अल अमेरी ने की भारत की लड़की से सगाई। कि हमने आपको पहले ये खबर दी थी कि यूट्यूबर जो कि दुबई के हैं खालिद अल अमेरी, उन्होंने सगाई कर ली है, लेकिन अब खबरें निकलकर सामने आ रही है कि उन्होंने सगाई भारत की एक लड़की से की है। लड़की ही नहीं बल्कि एक, एक एक्ट्रेस से की है जो कि तमिल की एक्ट्रेस है। देखिए, तमिल की पॉपुलर एक्ट्रेस सुनैना ने हाल ही में एक फ़ोटो पोस्ट कर सोशल मीडिया पर आग लगा दी। उन्होंने एक मोनोक्रोम फ़ोटो अपलोड की थी जिसमें वो किसी शख्स का हाथ थामे हुए नजर आई थी। खबरों की माने तो उन्होंने दुबई के यूट्यूबर खालिद अल अमेरी से सगाई कर ली है। सुनैना ने 5 जून को अपने सोशल मीडिया हैंडल पर यह वायरल फोटो पोस्ट की थी, जिसके बाद फैंस तरह तरह के कयास लगा रहे हैं। इस फोटो के साथ उन्होंने लॉक वाली इमोजी भी लगाई है। तमिल एक्ट्रेस सुनैना ने अपने फैंस और फॉलोअर्स के सामने ये रिवील नहीं किया था कि उनका मंगेतर कौन है। फिर कुछ दिन बाद यूट्यूबर खालिद अल अमेरी ने भी कुछ ऐसा ही पोस्ट कर दिया, जिसके बाद अफवाहें उड़ने लगी कि यही सुनैना के होने वाले हमसफ़र है। दरअसल यूट्यूबर ने भी हाथ थामने वाली ऐसी ही एक मोनोक्रोम फोटो शेयर की थी, लेकिन इस फोटो में दोनों ने एंगेजमेंट रिंग भी पहनी हुई थी। जब दोनों ही कलाकारों ने अपने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर एक जैसी तस्वीरें शेयर की तो फैंस के बीच हलचल मच गई। ऐसा कहा जा रहा है कि तमिल एक्ट्रेस सुनैना ने दुबई के यूट्यूबर खालिद अल अमीरी से सगाई कर ली और अब दोनों जल्द ही शादी करने वाले हैं। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर सगाई की खबरें वायरल होने के बाद सुनैना ने अपनी सगाई की अंगूठी को दिखाते हुए एक पोस्ट भी किया था। इसके साथ ही उन्होंने लिखा था कि कैसे उनकी आखिरी पोस्ट को लेकर तरह तरह की खबरें बनी हैं, लेकिन वो ये साफ कर देना चाहती हैं कि वो अपनी सगाई में काफ़ी खुश हैं और फैंस के प्यार भरे मैसेज के लिए उन्हें धन्यवाद कहना चाहती है।
हालांकि सुनैना ने कथित तौर पर यह पोस्ट बाद में डिलीट कर दिया था। अभी तक सगाई की खबरों पर ना सुनैना ने और ना ही खालिद अल अमेरी ने कुछ भी रिएक्ट किया है। 40 साल के खालिद अल अमेरी एक कंटेंट क्रिएटर है जो कि Instagram पर रील्स के लिए काफ़ी पॉपुलर है। उनका एक यूट्यूब चैनल भी है जिसके 38 लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर है। वो पहले अपनी पत्नी सलमा के साथ वीडियो बनाते थे और दोनों की जोड़ी सोशल मीडिया पर काफ़ी पॉपुलर थी। हालांकि करीब छः महीने पहले ही उनका तलाक हो गया। सलमा ने खुद इस बात की पुष्टि एक हालिया इंटरव्यू में की थी। एयरपोर्ट पर नहीं मिलेगी इन लोगों को एंट्री। किन लोगों की बात कर रहे हैं, चलिए वीडियो में जानेंगे। तो देखिए, दुबई इंटरनेशनल द्वारा 6 से 17 जुलाई तक गर्मियों की छुट्टी में यात्रा करने की भीड़ के लिए तैयार होने के कारण हवाई अड्डे के अधिकारियों ने गैर यात्रियों के लिए कुछ प्रतिबंधों की घोषणा की है। सीधे शब्दों में कहे तो अभी जो आने वाला टाइम है वो रश आवर काफ़ी ज़्यादा रहेगा एयरपोर्ट पर, जिसकी वजह से जो गैर यात्री हैं, जिन्हें ट्रैवल नहीं करना है, वो अपने परिजन को छोड़ने आते हैं, उनके लिए कुछ प्रतिबंध की घोषणा की गई है। देखिए, जुलाई और अगस्त में यूएई में स्कूल बंद रहते हैं, जिससे परिवारों के लिए यात्रा करने का यह साल का सबसे बेस्ट टाइम माना जाता है। ईद अल अदा यात्रा भीड़ से पहले की तरह पीक आवर्स के दौरान केवल यात्रियों को ही टर्मिनल के अंदर जाने की अनुमति होगी। अधिकारियों ने यात्रियों को हवाई अड्डे पर छोड़ने वाले लोगों को सलाह दी है कि वे घर पर ही उनसे रुखसती ले लें। इसके अतिरिक्त टर्मिनल एक और तीन दोनों में आगमन के प्रांगण तक पहुंच केवल सार्वजनिक परिवहन और अधिकृत हवाई अड्डे के वाहनों तक ही सीमित है। या सार्वजनिक परिवहन है वो ले सकते हैं या फिर अधिकृत हवाई अड्डे की जो गाड़ियां हैं उसी के थ्रू जा सकते हैं, पर्सनल गाड़ी लेकर नहीं जा सकते। डीएक्सबी में 6 से 17 जुलाई तक यातायात में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि देखी जाएगी, जिससे इसके टर्मिनल से कुल तीन दशमलव तीन मिलियन मेहमानों के आने और जाने का अनुमान है। इस अवधि के दौरान नौ लाख चौदह हजार यात्रियों के डीएक्सबी से उड़ान भरने की उम्मीद है। देखिए, 12 से 14 जुलाई के वीकेंड में यातायात चरम पर होगा, जब डीएक्सबी आठ लाख चालीस हजार यात्रियों का स्वागत करेगा तो सबसे व्यस्त वीकेंड होगा। तेरह जुलाई को सबसे व्यस्त दिन होने का अनुमान है, जिसमें दो लाख छियासी हजार यात्रियों के आने की उम्मीद है। औसतन हवाई अड्डा व्यस्त अवधि के दौरान प्रतिदिन लगभग दो लाख चौहत्तर हजार यात्रियों को संभालेगा। वहीं फ्लाई दुबई के यात्रियों को प्रस्थान करने से कम से कम चार घंटे पहले पहुंचने की सलाह दी जाती है, जबकि अन्य एयरलाइनों के साथ उड़ान भरने वाले यात्रियों को निर्धारित प्रस्थान समय से तीन घंटे पहले डीएक्सबी पर पहुंचने के लिए सजेस्ट किया गया है। देखिए, इस गर्मी में असाधारण रूप से बिजी रहने का अनुमान है एयरपोर्ट का। यात्रा प्रदाता दनाता ने पिछले साल के समान महीनों की तुलना से जुलाई और अगस्त में अंतर्राष्ट्रीय यात्रा के लिए बुकिंग में 35 प्रतिशत की वृद्धि की रिपोर्ट की है। देखिए, एमिरेट्स एयरलाइन ने पहले यात्रियों से हवाई अड्डे की ओर जाने वाली सड़कों पर अतिरिक्त ट्रैफिक की योजना बनाने को कहा था। डीएक्सबी का संचालन करने वाले दुबई एयरपोर्ट ने यात्रियों को सलाह दी कि सड़क पर भीड़ भाड़ से बचने के लिए एयरपोर्ट से आने जाने और टर्मिनल एक और तीन के बीच दुबई मेट्रो का इस्तेमाल करें। हम सभी यात्रियों को सलाह देते हैं कि वो चेक इन, सुरक्षा जांच और बोर्डिंग प्रक्रियाओं के लिए अतिरिक्त समय दें ताकि यात्रा सही ढंग से हो सके। वहीं एयरपोर्ट ऑपरेटर की ओर से कुछ टिप्स दी गई हैं ट्रैवलर्स को, तो वो बता दें बता दें कि उसमें कहा गया है कि अपनी एयरलाइन के बैगेज अलाउंस और पैकेजिंग और पैकिंग नियमों को खुद से परिचित करें, मतलब उसके बारे में जानें, पहले से चेक इन करके आखिरी मिनट में होने वाले टेंशन से बचें। फिर दूसरी टिप ये दी गई है कि तैयार रहकर सुरक्षा जांच में समय बचाएं, जैसे कि घड़ी, आभूषण, मोबाइल फ़ोन, सिक्के, बेल्ट अपने हाथ के सामान में रखें और जितने भी लिक्विड पदार्थ है, एरोसोल और जेल ले जाने के लिए निर्देशित दिशा निर्देशों का पालन करें। फिर अगली टिप ये गई दी गई है कि 12 वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों वाले परिवार को स्मार्ट गेट का यूज़ करना चाहिए, जिससे पासपोर्ट कंट्रोल प्रोसेस जो है वो तेज़ी से हो पाए। चौथी टिप ये दी गई है कि अपने हाथ के सामान में अतिरिक्त बैटरी और पावर पावर बैंक रखना ना भूलें। ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए uae khabar पर।